दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लागते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाल आपके लिए कील यानि की नेल का इस्तमाल किया ही होगा तो आपने कभी सूचा है नेल को कैसे बनाया जाता है तो चलिए सुरू करते हैं नेल बनाने माले फेक्टरी का अन्बोक्सिंग दोस्तों आपने अलग-अलग टाइप की और अलग-अलग मटरियल की नेल यूज की होगी पर इस फेक्टर में नेल बनाने के लिए कार्बन स्टिल का इस्तमाल किया जाता है और उसके लिए अलग-अलग टाइप के मटरियल जैसे की SS और MS भी यूज किये जाते है अब नेल बनाने की process start होती है बड़े से drum पे लपेटे होई stil के wire से इस stil के wire को automatic machine में डाला जाता है और दोस्तो इस machine में mainly दो process होती है सबसे पहले दो cutter की मदश से wire को cut किया जाता है औरığ linha shape दिया जाता है और press की मदश से nail का head बनाया जाता है और ये पूरी प्रोसेस बहुत ही स्पीडली होती है और ये मशिन में एक मिनिट में करीब 200 नेल तैयार हो जाती है को जाती है अब बार ये नेल को पॉलिस करने की उसके लिए नेल को स्पेस्चल सेंट के ड्रम में डाला जाता है और उस ड्रम को रोटेट किया जाता है अब बार ये नेल जाता है आफ्टर पॉलिसिंग नेल रेडी है यूज होने के लिए और दोस्तों इस ट्रेक्टरी में एक साल में करीब 25 मिलियन नेल तयार की जाती है और उसके लिए 10,000 टन मेटल का रो मेटरियल यूज किया जाता है अब आप अपने घर में नेल का इस्तमाल करेगे तो आपको पता होगा कि ये नेल कैसे बनाई गई है दोस्तों आप तयार माल को जूट के बोरे में पैक करवा कर बजार में सेल कर सकते हैं कीले नोकीली होती है इसलिए प्लास्टिक के बैक के फटने का डर रहता है हम चाहें तो एक किलो पांच किलो और दस किलो के पैकेट भी बना सकते हैं दोस्तों वायर नेल का बिजने सुरू करने के लिए टोटल खर्चा 7-8 लाग रुपे के आसपास आता है जिसमें आपकी 4-5 लाग रुपे की मसीन की प्राइस होती है उसके बाद रॉव मेटरियल, पैकिंग मेटरियल, लेवर कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और अन्य बाकी सारे खर्चे है चलिए अब इसके प्राफिट को समझते है इसमें टोटल प्रॉडक्शन कॉस्ट 32-35 लुपे के आसपास आता है रॉव मेटरियल और बाकी खर्चे के साथ और ये तैयार माल बजार में 40-45 लुपे के हिसाब से बिखता है जिसमें हमारा एक केजी में प्रॉफिट 13-15 लुपे के आसपास आ रहा है अगर हमारी मसीन एक दिन में 500 किलो से 600 किलो का प्रॉडक्शन करती है उसके अलावा पैकिंग, कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और बाकी खर्चे जात निकालने के बाद भी हमारा टोटल प्रॉफिट एक महीने का एक लास आता है दोस्तो सुरुवात में हमें थोड़ी मुस्किले हो सकती हैं अपने तैयार माल को मार्केट में बेचने में हमें हर दुकान पर जाके अपने माल का सैंपल देना होगा और फिर उनसे और लेना होगा या फिर हम डिरेक्ट डिस्टिब्यूटर के जरिये भी अपने तैयार माल को बजार में बेच सकते हैं जिसके अंदर काफी सारी दुकाने होती है